पावर स्टार Pawan Singh के टीम ने जो हरकत किया है उससे तो साफ जाहिर हो रहा है कि अगर पावर स्टार Pawan Singh चुनाव जीत जाएंगे तो उनके यूट्यूबर और उनके टीम मेंबर किस हद तक उपद्र कर सकते हैं, ये आप सोच भी नहीं सकते हो। जी हां, महेश पांडे को लेकर, जी हां, जिस तरीके से उसे सॉरी बुलवाया जाता है, जिस तरीके से भोजपुरी का सलमान खान कौन है, बोल तू सॉरी बोल, हाथ जोड़ के सॉरी बोल, जिस तरीके से अभद्र अभद्र लाइव स्ट्रीम में बातें किया जा रहा है, उससे साफ लग रहा है कि भैया अगर ये चुनाव जीत जाएंगे तो आप सोचिए इनका लेवल क्या होने वाला है, बाहुबली वाला लेवल होने वाला है। और वैसे भी अब लग रहा है कि भैया पावर स्टार Pawan Singh जो है ना, वो मूड में है कि अपने विरोधियों को भैया अब अपने जो गिरोह है उससे निपटाने की कोशिश कर रहे हैं। क्या आपको सिर्फ जो पॉजिटिव न्यूज बनाएगा उसी की बातें होगी, जो आपके खिलाफ में न्यूज बनाएगा क्या उसे इस तरीके से किया जाएगा? अगर ज्यादा ही प्रॉब्लम थी या फिर है तो आप लीगल एक्शंस की बातें करें ना, लेकिन यहां क्या पावर स्टार Pawan Singh जिन्हें लोग आइडल मानते हैं, जिनके गाने का इंतजार हम और आप भोजपुरी के सारे दर्शक वेट करते हैं, छवि क्या जा रही है? छवि ये जा रही है कि Pawan Singh अब गुंडई पर उतर गए हैं, Pawan Singh अपने बोलने वालों को छोड़ेंगे नहीं। क्या यही होगा? अगर वो चुनाव जीत जाएंगे तो माहौल कैसा होगा? भाई उनके जो टीम मेंबर होंगे अभी अभी ही इतना उपद्र कर रहे हैं, जिस तरीके से एक यूट्यूबर को लाइव स्ट्रीम में बिठा के आप सॉरी बुलवाते हो, कंधे पर बटर नाइफ होता है, सबको पता है बटर नाइफ है, लेकिन जिस तरीके से एसेंट में रखा गया है वो बटर नाइफ नहीं होता है, वो नाइफ होता है, यानी कि वो चाकू ही होता है। और सबको पता है कि बटर नाइफ क्या होता है, लेकिन जिस तरीके से एसेंट में रखा गया ना, जिस स्टाइल में रखा गया ना, वो काबिल तारीफ है। और Pawan Singh जी वाकई में आपने कमाल कर दिया है, आपने धोती फाड़ के रुमाल कर दिया है और आपको वाकई में ही काबिल तारीफ है, आपकी टीम की काबिल तारीफ है कि जिस तरीके से आपने गाने गाते गाते आप सीढ़ियां चढ़ गए, उसी तरीके से आप बदमाशी लेवल में भी अब लग रहा है आपकी टीम भी नंबर वन पर जो पहुंचने वाली है, क्योंकि भैया आप तो बोलने दोगे नहीं किसी को। ये वीडियो जो वायरल है बटर नाइफ, और इस पे लोग बोल रहे हैं कि भैया बटर नाइफ है, निंदनीय है ये घटना, निंदनीय है। और Pawan Singh जी आपके टीम मेंबर ने इस तरीके से किया, जब khesari lal yadav की टीम ने इस तरीके से हरकत किया था तब भी यही बातें हुई थी कि लीगल एक्शन की बात किया जाए, इस तरीके से हाथापाई नहीं किया जाए। और आज आप भी वही कर चुके और आपके टीम मेंबर भी वही कर चुके हैं। तो कल को आप चुनाव जीतोगे तो आप समझोगे दर्शकों को। आप रवि किशन को देखिए, मनोज तिवारी, आदरणीय मनोज तिवारी के पद चिन्हों पर लोग चलना चालू किए हैं राजनीतिक में। मनोज तिवारी का कोई कंट्रोवर्सी नहीं अपने दर्शकों के साथ में, रवि किशन का कोई कंट्रोवर्सी नहीं है। निरहुआ जी का भी एक कंट्रोवर्सी हुआ था, उसके बाद निरहुआ जी समझ गए कि भाई ये कंट्रोवर्सी पीआरओ शशिकांत जी के साथ हुआ था, वो भी समझ गए। और आप इन सभी चीजों को देखते हुए के बावजूद भी आपके टीम मेंबर क्या बोले, जब सर पावर स्टार का हो तो भैया जाहिर सी बात है, वो कहते ना आफत तो मचेगी ही, तो मचाइए आफत। मुबारक हो Pawan Singh जी, बहुत बहुत मुबारक हो। आपकी छवि साफ सुथरों में गिनी जाती है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि आपकी छवि साफ सुथरों से हटकर एक दबंगई नेता के रूप में होने वाली है, शायद बाहुबली, क्योंकि आप गायकी में नंबर वन हो, नो डाउट। आपके गाने हमेशा बहुत ही क्यूट होते हैं, बहुत ही प्यारा होता है, और हर जगह पुराने गाने हो या फिर नए गाने, गाने को बहुत बारीकी से चेक करके गाते हो। लेकिन Pawan Singh नंबर वन हैं, लेकिन अब वो बाहुबली भी बनेंगे, बन रहे हैं। स्टार्टिंग हो चुके हैं। नेता जो चुनाव की प्रक्रिया है उसके ऊपर कई सारे सवाल पहले ही खड़े हो चुके हैं कि वो लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे, लेकिन उम्मीद तो है कि लड़ेंगे। लेकिन लड़ने से जो पहले जो प्रतिक्रिया है, जो हाव भाव है, अपना रुतबा है, वो बाहुबली का दिखाया जा रहा है, और वो इस तरीके से कि यूट्यूबर को धमकाया जा रहा है। और जो भी है, मुद्दा कई सारे हैं, बातें कई सारे हैं, लेकिन जो भी लाइव स्ट्रीम में हुआ वो सरासर एकदम निंदनीय है। और Pawan Singh आपकी टीम ने जो किया है वो बिल्कुल गलत किया है, चाहे वो khesari lal yadav की टीम हो या फिर आपकी टीम हो, जो भी हुआ है वो सरासर निंदनीय है। बाकी आपको कुछ कहना हो या गाली गलौज करना हो तो आप नीचे comment बॉक्स में कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।